बवानी खिड़ा में निजी अस्पिताल में रगदान शिविर का आयोजन किया गया जिसमें युवा और महिलों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया रगदान शिविर आयोजन की अध्यक्षता मास्टर सबीर ने की और इससे 70 यूनिट तक रगदान किया गया चिकिस सक्स सोमोस ने बताया कि हमें अपने जीवन की रगदान में अवश करना चाहिए ताकि विमारियों से हमारा बचाओ हो सके आज 26 सितंबर 2021 के दिन हमने एक ब्लड डोनेशन केंप का युजन किया है और उसमें लोगों में काफी उच्छा देखने को मिल रहा है और सत्तर इनिट हमने आभी तक कंप्लीट कर चुके है और आधर्स होस्पिटिल गवानी किड़ा में इस केंप का युजन किया गया युवावरग ने काफी उच्छा अभिखाया है इसमें आगे बढ़ चड़ के हिस्सा लिया है और पुलिस कर्मी भाई अपने और महलाएं इन और ने वी बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया है इस कार्यकरम में तो बहुत अच्छा लगा मेरे को और सभी जो हमारे मास्टर सत्विर जी आये थे श्री कृष्णदक चेर्में जी अमारे चीफ गेस्ट रहें कार्यकरम की कान बहुत मैक्तो पूरन है हमारे जीवन में सबसे बड़ी बात तो यह है कि इसमें नई सेल्स जल्दी बनती है रत का समचार जल्दी होता है और हर्ट अटेक की बिमारी बहुत कम लगती है इसमें क्योंकि नई सेल्स बनती है तो खून पितला हो जाता है जिस बवानी खीरा से शुचिल कुमार की रिपोर्ट